हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Arpit और आपका स्वागत है लॉर्ड्स ऑफ लिटरेचर पर। दोस्तों, आज हम जिस पोएम की समरी और Criticalanalysis को डिस्कस करेंगे वो है WilliamWordsworth की the world is too much with us. इस पोएम पर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूं जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रहा हूं। आप पहले उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा क्योंकि तभी आप इस पोएम को अच्छी तरह से समझ पाएंगे। तो आइए चलिए देखते हैं इस पोएम को। ये 14 लाइंस की एक पोएम है जो कि एक सोनेट है और क्योंकि आप देख रहे हैं कि ये पोएम दो पार्ट में बटी हुई है, पहले 8 लाइनों का ऑक्टेव है और बाद की 6 लाइंस का एक सेस्टेट है। इसका मतलब ये एक पेट्रार्कन सोनेट है। इस पोएम के स्ट्रक्चर के बारे में हम लोग Criticalanalysis के समय बात करेंगे। पहले हम इसकी समरी से शुरुआत करते हैं। तो चलिए देखते हैं। Angrily, the speaker accused the modern age of having lost its connection to nature and to everything meaningful. यानी ये पोएम गुस्से में लिखी गई है WilliamWordsworth के द्वारा और वो एक्यूज कर रहे हैं यानी आरोप लगा रहे हैं मॉडर्न एज पे यानी आधुनिक दुनिया पे। इसका मतलब है कि वो समय जिस समय उन्होंने ये पोएम लिखी थी, 1800 के शुरुआत में उन्होंने ये पोएम लिखी थी, तो उस समय की दुनिया को, उस समय के समाज को वो आरोप लगा रहे हैं कि हमने क्या किया है, हमने अपने सारे कनेक्शन जो है खो दिए हैं नेचर से यानी प्रकृति से और हर उस चीज़ से जो कि मीनिंगफुल है। The material world, that of the city, our jobs, our innumerable financial obligations, controls our lives to an unhealthy degree. वो ऐसा कह रहे हैं कि ये जो हमारे शहर हैं, हमारी आधुनिक दुनिया के मटेरियल वर्ल्ड में ये इस तरह से फंसे हुए हैं, ये शहर, हमारी जॉब्स यानी हमारी नौकरियां जो हम करते हैं, जिस काम में हम बिजी रहते हैं, और हमारी सारी फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस, अनगिनत फाइनेंशियल जिम्मेदारियां जो हमारी होती हैं, वो इस तरह से हमारी ज़िंदगी को कंट्रोल करती हैं कि अब ये अनहेल्दी हो चुका है। We are always rushing from one thing to the next. हम हमेशा एक चीज़ से दूसरी चीज़ की तरफ भागते रहते हैं। We earn money one day just to spend in the next. हम एक दिन पैसा सिर्फ इसलिए कमाते हैं कि अगले दिन हम उसे खर्च कर सकें। The result of this is that we have destroyed a vital part of our humanity. और इसका रिजल्ट ये है कि हमने अपनी मानवता के एक बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्से को डिस्ट्रॉय कर दिया है। We have lost the ability to connect with and find tranquility in nature. और हमने अपनी एबिलिटी को खो दिया है किस चीज़ की? इस नेचर से कनेक्ट होने और नेचर में शांति पाने, प्रकृति में शांति पाने की अपनी एबिलिटी को हमने खो दिया है। आगे देखते हैं।
In exchange for material gain we have given away our emotion and liveliness. और मटेरियल गेन पाने की खातिर चीज़ों को इकट्ठा करने की हमारी जो आदत है उसके लिए हमने अपने इमोशंस और लाइवलीनेस को खो दिया है हमेशा के लिए। आगे देखते हैं। दिस ओशन, इसके बाद देखिए नेचर की बात कर रहे हैं और ये खासियत थी जो रोमांटिक पोएट्स होते थे तो उसमें नेचर और चाइल्ड लाइक इनोसेंस का बहुत ही ज़्यादा इसको बढ़ा चढ़ा कर लिखा जाता था, इसको बहुत अच्छा माना जाता था। तो चलिए देखते हैं। This ocean that reflects the moonlight on its surface, यानी ये जो समुद्र है जो रिफ्लेक्ट कर रहा है चांदनी को अपने सरफेस से, यानी पानी की सतह से टकरा कर ये जो चांदनी रिफ्लेक्ट हो रही है और चारों तरफ फैल जा रही है। And the peaceful momently windless night, और ये जो रात का जो समय है जो कि शांत है, विंडलेस है, यानी कि अभी हवा जो हमेशा चलती रहती है लेकिन अभी जो कि शांत हो गई है। Which is like flowers whose petals are folded up in the cold, जो कि एक ऐसे फूल की तरह है जिसकी पंखुड़ियाँ जो हैं वो फोल्ड हो गई हैं ठंड के समय, ठंड की वजह से। These natural features still exist, ये सारी जो खूबसूरत नेचुरल चीज़ें हैं, प्राकृतिक चीज़ें हैं, वो अभी भी एग्जिस्ट करती हैं, but we just can not appreciate them, लेकिन हम उन्हें अप्रिशिएट नहीं कर सकते क्योंकि हमारी तो उन पर नज़र जाती ही नहीं है। Our lives have nothing to do with the rhythms of the natural world, और हमारी ज़िंदगी का कोई लेना देना नहीं है इस नेचुरल यानी कि इस प्राकृतिक दुनिया का जो रिदम है, जो लय है, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। As a result those rhythms have no emotional impact on us, और इस वजह से ये जो प्राकृतिक चीज़ें हैं उनका कोई भी इमोशनल प्रभाव नहीं है हमारे ऊपर। आगे देखते हैं। Then Wordsworth says that my God, I wish that I were raised in a culture that worshipped many gods. इसके बाद वर्ड्सवर्थ कह रहे हैं कि गॉड, वो गॉड से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, उनसे चाह रहे हैं कि मैं चाहता हूँ कि मुझे किसी ऐसे कल्चर में राइज किया गया होता, यानी मैं किसी ऐसे कल्चर में पला बढ़ा होता जिसमें कई गॉड्स को वर्शिप किया जाता है, यानी बहुत सारे देवताओं की पूजा की जाती है। देखिए क्रिश्चियन, क्रिश्चियनिटी का ये आइडिया है कि गॉड सिर्फ एक हैं, लेकिन क्रिश्चियनिटी से पहले यूरोप में और उस एरिया में जो रिलीजन था उन्हें पैगन्स कहा जाता था और वो बहुत सारे गॉड्स की पूजा करते थे, जिनमें से अगर आप मूवीज़ या कॉमिक्स पसंद करते हैं तो कुछ को आप ज़रूर जानते होंगे, जैसे थॉर, ऑडिन, लोकी, ये सारे देवता हैं पैगन्स के। तो ये कह रहे हैं कि अगर मैं ऐसे कल्चर में पला बढ़ा होता जो कि कई गॉड को वर्शिप करते थे, इसका मतलब कि अगर मैं पैगन होता, एक मैं पैगन फैमिली में बड़ा होता, ऐसा मैं चाहता हूँ। Though That religion is now outdated. हालाँकि अब वो जो रिलीजन है, जो पैगन वाला रिलीजन था, अब वो आउटडेटेड हो चुका है, क्योंकि इस समय तक वो रिलीजन ख़त्म हो चुका था यहाँ से। That way standing on this pleasant patch of grass. तो हालाँकि अब वो रिलीजन ख़त्म हो चुका है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि काश कि मैं एक ऐसी फैमिली में पला बढ़ा होता, एक पैगन फैमिली में, जो कि बहुत सारे गॉड्स की पूजा करती थी। That way standing on this pleasant patch of grass. और अगर ऐसा हुआ होता तो इस ये जो खुशनुमा घास का जो मैदान है, यहाँ पर खड़े हो, होते हुए, यानी जब मैं यहाँ पर खड़ा होता तो क्या देखता मैं? I might be calmed and heartened by the image of the ocean before me. तो हो सकता है कि मैं यहाँ पर जब खड़ा होता तो मैं अकेला ना महसूस करता, बल्कि मैं शांत रहता और मैं एक इमेज देख सकता। किस चीज़ की? ओशन बिफोर मी। तो शायद मुझे अपने सामने एक समुद्र दिखाई देता। I might see the Greek god Proteus taking shape before my very eye. देखिए, प्रोटियस एक समुद्र के देवता थे, ग्रीक गॉड थे, वही पैगन रिलीजन के। तो ये कह रहे हैं कि जब मैं इस खूबसूरत घास के मैदान में खड़ा होता तो मैं अकेले ही हूँ और कोई इसको जो है अप्रिशिएट करने वाला तो अब यहाँ पर है ही नहीं। तो हो सकता है कि अगर मैं पैगन होता तो मुझे यहाँ पर एक समुद्र दिखाई देता और समुद्र के देवता प्रोटियस हो सकता है कि मेरी आँखों के सामने आ जाते। और हियर अनदर ग्रीक गॉड, या फिर हो सकता है कि मैं एक दूसरे ग्रीक गॉड की आवाज़ सुनता जिनका नाम है ट्रिटॉन या ट्राइटन। तो देखिए, ये उनकी आवाज़ नहीं सुनते बल्कि उनके शंख की आवाज़ सुनते। Blow his legendary spiral grooved conch shell, उनका सीपी या उसका बना हुआ एक लीजेंडरी शंख जैसी चीज़ है जो कि सर्किल स्पाइरल है, जो गोल गोल घूम कर बनी हुई है। तो ये कह रहे हैं कि हो सकता है कि मैं उसकी आवाज़ सुनता, या तो मैं ट्राइटन को देखता उनकी आवाज़ सुनता, या फिर जो है मैं प्रोटियस को देखता उनकी आवाज़ सुनता। कहने का मतलब यह है कि मैं अकेला महसूस ना करता। अगर मैं एक पैगन होता, मैं क्रिश्चियन ना होकर ऐसे रिलीजन में पला बढ़ा होता जिसमें कई गॉड को माना जाता है, तो मैं इस दुनिया में अकेला महसूस नहीं करता। अब चलिए इस पोएम के criticalanalysis पर बात करते हैं और सबसे पहले हम देखेंगे इस पोएम का form. This poem is one of the many excellent sonnets Wordsworth wrote in the early 1800s. यानी कि ये उन बहुत सी सॉनेट्स में से एक है जो कि WilliamWordsworth ने 1800 की शुरुआत में लिखी थी। Sonnets are 14 lines poetic inventions written in iambic pentameter. Sonnet जो है वो 14 लाइंस का पोएटिक इन्वेंशन है, यानी कि वो 14 लाइंस में लिखी जाती हैं आमतौर पे आयम्बिक पेंटामीटर में।
There are several variants of sonnets, लेकिन सॉनेट्स के बहुत सारे वेरिएंट्स हैं, जैसे शेक्सपियरियन सॉनेट है, जैसे पेट्रार्कन सॉनेट है। The world is too much with us takes the form of a Petrarchan sonnet, लेकिन ये पोएम जो है the world is too much वो पेट्रार्कन सॉनेट की फॉर्म में लिखी गई है। Moulded after the work of Petrarch an Italian poet of the early Renaissance. यहाँ पर पेट्रार्कन सॉनेट के बारे में बताया जा रहा है कि इस पोएम को लिखने का जो फॉर्म था उसे इटालियन पोएट पेट्रार्क ने डेवलप किया था, जो कि अर्ली रेनेसा के ज़माने के पोएट थे। A Petrarchan sonnet is divided into two parts. Petrarchan sonnet दो पार्ट में डिवाइड होती है, an octave and a sestet. पहले ऑक्टेव होता है जो कि पहली आठ लाइनें होती हैं और सेस्टेट जो कि लास्ट की छः लाइनें होती हैं। अब इस पोएम की राइम स्कीम देख लेते हैं। The rhyme scheme of a Petrarchan sonnet is somewhat variable, यानी कि राइम स्कीम पेट्रार्कन सॉनेट की वेरिएबल होती है, हमेशा एक जैसी हो ये ज़रूरी नहीं है। In this case the octave follows a rhyme scheme of A B B A A B B A, यानी कि जो ऑक्टेव है पहली आठ लाइनें हैं वो किस राइम स्कीम को फॉलो करती हैं, A B B A A B B A. And the sestet follows a rhyme scheme of C D C D C D, यानी बाद की जो छह लाइनें हैं वो C D C D C D rhyme scheme को फॉलो करती हैं। जल्दी ही मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको राइम स्कीम जानना सिखाऊंगा, तो इससे आपको बार-बार इसे याद नहीं करना पड़ेगा, बल्कि आप खुद ही से देख लेंगे कि इसमें कौन सी राइम स्कीम का इस्तेमाल किया गया है। In most Petrarchan sonnet the octave proposes a question और एन आइडिया, यानी कि ज़्यादातर जो पेट्रार्कन सॉनेट होती हैं उसमें जो पहली आठ लाइनें होती हैं वो एक क्वेश्चन या फिर एक आइडिया को प्रपोज करती हैं that the sestet answer, जिनका जो है सेस्टेट में जवाब दिया जाता है या फिर उन पर कमेंट किया जाता है या फिर उन्हें क्रिटिसाइज किया जाता है। अब इस पोएम की थीम देख लेते हैं। The world is too much with us falls in line with a number of sonnets written by Wordsworth in early 1800, यानी 1800 की शुरुआत में वर्ड्सवर्थ ने जो बहुत सारी सॉनेट्स लिखी थी उनमें से ये एक सॉनेट है। That criticise what Wordsworth saw as the decadent material cynicism of the time, जिसको कि शेक्सपियर कहते थे। उन्होंने किस चीज़ को, सॉरी शेक्सपियर याद आ रहे हैं मुझे, वर्ड्सवर्थ जो है क्रिटिसाइज करते थे उसको किस बारे में कि ये सिनिसिज्म है, यानी कि एक किस्म का निराशावाद है, इसको वो जो है क्रिटिसाइज करते थे। आगे देखते हैं।
This relatively simple poem angrily states that human beings are too preoccupied with the material and have lost touch with the spiritual and with nature. यानी कि ये जो पोएम है जो कि काफ़ी सिंपल है तुलनात्मक रूप से, वो मनुष्यों की इस आदत को जो है क्रिटिसाइज इसमें किया गया है कि हम मटेरियल वर्ल्ड में ही पूरी तरह से उलझे हुए हैं और हमने स्पिरिचुअल लाइफ और नेचर से अपना टच पूरी तरह से खो दिया है। इन द सस्टेट यानी बाद की जो छह लाइनें हैं, the speaker dramatically proposes an impossible personal solution to this poem. इसके बाद जो लास्ट की छह लाइनें हैं उसमें वर्ड्सवर्थ बड़े ही ड्रामेटिक तरीके से प्रपोज करते हैं या सामने लाते हैं एक ऐसा तरीका इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का जो कि वास्तव में इम्पॉसिबल है। इम्पॉसिबल इसलिए है क्योंकि अब जो पैगन रिलीजन है वो तो ख़त्म हो चुका है और क्रिश्चियनिटी जैसे जो रिलीजन है इनमें होता यह है कि सिर्फ एक गॉड को ही माना जाता है। अगर आप एक गॉड के अलावा किसी दूसरे पर भरोसा करते हैं तो ये बहुत बड़ा पाप माना जाता है। तो इसीलिए कह रहे हैं कि ये एक इम्पॉसिबल आइडिया था जो उन्होंने प्रपोज किया है। He wishes he could have been raised as a pagan. तो वो जो है विश करते हैं, वो ऐसा इच्छा करते हैं कि काश कि उन्हें एक पैगन के रूप में पाला गया होता। So he could still see ancient gods. तो फिर वो अभी भी जो एंशियंट गॉड्स थे, जो पुराने ज़माने के ग्रीक गॉड्स थे, उनको वो देख सकते in the actions of nature and thereby gain spiritual solace. यानी कि जो प्रकृति की जो प्राकृतिक घटनाएँ हैं उसमें जो है वो उन्हें देख सकते पुराने गॉड को और उन्हें सांत्वना मिलती। स्पिरिचुअल सॉलेस मतलब कि, अ, आध्यात्मिक शांति मिलती या सांत्वना मिलती। On the whole this sonnet offers an angry summation of the familiar Wordsworth theme of communion with nature. यानी कि ये जो पूरी पोएम है, ये वर्ड्सवर्थ की जो थीम होती थी उनकी पोएम्स की, जिसमें वो नेचर से कम्युनिकेट करते थे, उसी को एक गुस्से भरे लहजे में जो है लिखा गया है। And states preciously how far the early nineteen century, और ये इस बात के भी बारे में बताती है कि निश्चित रूप से जो है जो अर्ली नाइनटीन सेंचुरी थी was from living out the Wordsworth idea, वो वर्ड्सवर्थ का जो ज़िंदगी का आइडिया था उससे कितनी दूर थी, उससे कितनी अलग थी। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और आपने अब तक ये चैनल भी सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो अभी कर सकते हैं, और अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही।